आराम से। ये देखो, तो ये है ऑसिलेशन पर फर्क पड़ेगा, देख रहे हो। Hello students, welcome back to fun in Pathshala. तो शुरू करते हैं बिना किसी बकैती के। आज आपको मैं कोई सूडो मोटिवेशन नहीं दूंगा, फेक मोटिवेशन नहीं दूंगा, क्योंकि मैं मोटिवेशन नहीं देता। मैं वो काम जो आपसे करवाना है वो आपके साथ करता हूं। तो आज मैं फाइव मंथ का शेड्यूल लेके आया हूं। मैं कोई फेक मोटिवेटर्स वालों की तरह ये नहीं बोलूंगा अपने पांच मंथ दे दो, neet फोड़ेंगे, jee फोड़ेंगे, और फिर वो अपने पांच मंथ तो ले लेते हैं वीडियो में बता के कि ऐसे ऐसे तैयारी करनी है, पर आपका साथ नहीं देते। आज अगर मेरे को आपके पांच मंथ चाहिए तो उस पांच मंथ का पूरा शेड्यूल है, ये रहा पूरा शेड्यूल, ये रहा, ये पूरा शेड्यूल डिस्कस करूंगा और इसी यूट्यूब पर पूरा फ्री कोर्स एक्सपेरिमेंट के साथ पांच सितंबर को लॉन्च करूंगा, जिसका नाम है guru dakshina. पांच सितंबर को अपना पहला वीडियो आएगा वेक्टर का। इस कोर्स की खास बात क्या है, हम इसमें एक्सपेरिमेंट के साथ चीजों को विजुअलाइज करेंगे, क्योंकि मैं नहीं चाहता कि तुम यहां वहां पे इंस्टाग्राम पर लड़कियों का नाच देखने जाओ। मैं नहीं चाहता कि तुम physics से बोर होके और दूसरों की शॉर्ट्स वीडियो देखो मस्ती वाली। आप किसी भी एजुकेशन इंस्टीट्यूट से स्टक हो, कहीं पर भी पढ़ रहे हो, कोई मायने नहीं रखता। आप बस मेरे को अपना टाइम दो, आप मेरे को केवल अपने दस घंटे दे देना, आप दो चैप्टर पढ़ के देख लेना, आपको पता चल जाएगा कि हाँ क्वेश्चंस यहीं से बनते हैं। कोटा में पूरे डेढ़ साल पढ़ाया, पंजाब में पढ़ाया, आगरा में पढ़ाया, जो पूरा छह साल का एक्सपीरियंस है उसको गेन करने के बाद अब आपके सामने मैं लेके आ रहा हूं पूरा physics का कोर्स, जो कि एक्सपेरिमेंटल कोर्स है। और ये पांच महीने में ऐसा तीतुरी बनाएंगे हम इस कोर्स को कि उड़ता हुआ फिरेगा ये आपके दिमाग में। और पढ़ तो लोगे आप, जब आपके क्वेश्चंस होंगे, जब आप एग्जाम में बैठोगे, तब वो सारी चीजें याद भी आएंगी। ये भी मायने रखता है ना, चीजें याद भी आनी चाहिए, तो वो याद भी आएंगी, क्योंकि हम शॉर्ट ट्रिक से पढ़ेंगे और सारे फॉर्मूलों को ऐसे याद करेंगे कि कभी भूलेंगे नहीं, लिंक करके याद करेंगे। अच्छा सर, ओके सर, यानी कि आप फाइव सितंबर से चालू करेंगे सर, टीचर्स डे वाले दिन से। मैंने कि हाँ सर। खत्म कर करेंगे, मैंने कि थर्टी फर्स्ट जनवरी तक इसको खत्म कर देंगे, है ना, जिसमें हम jee मेंस का, neet का कवर करने वाले हैं और इलेवंथ और ट्वेल्थ का पूरा कोर्स कवर करने वाले हैं। अच्छा सर, अच्छा सर, एक बात बताओ, इकतीस जनवरी तक खत्म हो जाएगा पक्का? तो देखो कभी कभी होता क्या है, दिवाली आएगी, हो सकता है मेरे को कभी मच्छर ने काट लिया तो दो तीन दिन के लिए मेरे को फीवर आ गया या कुछ और प्रॉब्लम हो गई, है ना। तो अगर हम इकतीस जनवरी को हटा के इसको चौदह फरवरी तक ले लें तो यही है अपनी maximum existing limit of course.
चौदह फरवरी मान लेते हैं कि मान लो मेरे को बीमारी हो गई या कभी मैं किसी दिन नहीं आया किसी वजह से, छुट्टी होगी, है ना, तो चौदह फरवरी यानी कि चालू हुआ टीचर्स डे पर, खत्म होगा चौदह फरवरी यानी कि वैलेंटाइन डे पर। शुरुआत टीचर्स डे से करेंगे, खत्म बड़े प्यार वाले दिन से करेंगे, प्यार के साथ करेंगे। हालांकि अपन physics ही खत्म कर सकते हैं वैलेंटाइन डे पे, मेरे पे कोई ऑप्शन और है नहीं, ठीक है। चलो आगे चलते हैं, है ना। अब हम क्या धीरे धीरे फैमिली बन जाएंगे ना, तो सारी पर्सनल बातें, एकेडमिक्स बातें, physics से रिलेटेड बातें शेयर करते चलेंगे, है ना। तो सारा एक्सपीरियंस जो हमने कोटा में लिया है, बाहर इंस्टीट्यूट्स में रह रह के लिया है, वो आपके साथ कनेक्ट कर पाऊंगा मैं, जिससे आप physics को विजुअलाइज कर पाओ। ये है अपनी क्लास इलेवेंथ का जो भी चैप्टर्स हैं, और यहां jee मेंस तक के क्वेश्चंस कराए जाएंगे, neet के क्वेश्चंस कराए जाएंगे। तो प्लीज आप देखो, सबसे पहला चैप्टर वेक्टर दो शॉर्ट में निपटाया जाएगा, छह घंटे लगेंगे। यूनिट एंड डायमेंशन दो शॉर्ट में निपटाएंगे, छह घंटे लगेंगे। मोशन इन वन डी दो शॉर्ट में निपटाएंगे, छह घंटे लगेंगे। मोशन इन प्लेन एक शॉर्ट में निपटाएंगे, साढ़े तीन घंटे लगेंगे। अच्छा सर, ये दोनों है ना काइनेमेटिक्स के चैप्टर, बहुत इंपॉर्टेंट है। लॉ ऑफ मोशन को दो शॉर्ट में निपटाएंगे, छह घंटे लगेंगे। वर्क पावर एनर्जी को दो शॉर्ट में निपटाएंगे, छह घंटे लगेंगे। ओके सर, रोटेशनल मोशन, यही है वो सबसे प्यारा चैप्टर और सबसे बड़ा चैप्टर, जो कि ऐसी तैसी कर देता है स्टूडेंट की। पर टेंशन मत लो, हम यही कसम खाते हैं कि इसको भी पेल देंगे, है ना। पर इसे पेलने के लिए नौ घंटे लगेंगे, तीन शॉट लगेंगे, ठीक है। थ्री शॉट्स में इसको खत्म कर देंगे। ग्रेविटेशन, ग्रेविटेशन को खत्म करने के लिए दो शॉट चाहिए, यानी कि छह घंटे। इलास्टिसिटी को खत्म करने के लिए एक शॉट चाहिए, यानी कि तीन घंटे। फ्लूइड मैकेनिक्स को दो शॉट चाहिए, पांच घंटे में खत्म हो जाएगा। थर्मल प्रॉपर्टी को एक शॉट चाहिए, साढ़े तीन घंटे में खत्म कर देंगे। फिर आता है ये थर्मोडायनेमिक्स। ये थर्मोडायनेमिक्स आपको physics में भी मिलता है और ये केमिस्ट्री में भी मिलता है। मैं इस थर्मोडायनेमिक्स को ऐसे पढ़ाऊंगा कि आप है ना physics से भी लिंक करो, केमिस्ट्री से भी लिंक करो, और इस कदर लिंक करेंगे कि दोनों ही बढ़िया तरीके से प्रिपेयर हो जाएंगे। और दो शॉट इसको भी चाहिए सात घंटे के, चार और प्लस तीन, ओके। ऑसिलेशन वेव, ऑसिलेशन को भी दो शॉट चाहिए, वेव को भी दो शॉट चाहिए। क्लास इलेवेंथ का माजरा खत्म। तो सर ये क्लास इलेवेंथ आप कितने टाइम में खत्म कर पाओगे? तो मैं बोलता हूं कि टोटल शॉट क्लास इलेवेंथ के हमें लेने हैं छब्बीस, और टोटल आवर्स जो लगेंगे वो लगेंगे छिहत्तर घंटे, यानी कि छिहत्तर घंटे में jee मेंस और neet में पैंतालीस परसेंट आने वाली physics आपकी जेब के अंदर है ना। और बोर्ड वाले बच्चे निराश ना हो, मैं डेरिवेशन पूरा लिख के तो कराऊंगा नहीं, लेकिन मैं लिख के लेके आऊंगा, उसको वहीं समझा दूंगा, जिससे आपका टाइम जो है बच जाए। और कई बार होता क्या है, jee मेंस और neet वाले बच्चों में भी चुल होती है कि सर आपने ये फॉर्मूला तो लगा दिया लेकिन आया कहां से।
तो वो बताने के लिए लिखा जाएगा कि यहां से आया। ओके ठीक है, अच्छा अच्छा अच्छा, ध्यान से सुनो अब मैं क्या कह रहा हूं। English medium fun in pathshala पर आएगा पूरा कोर्स इसी मेन चैनल पे। हिंदी मीडियम का जो कोर्स है, जो कि हिंदी भाषा कोर्स है, क्योंकि भाई का मन है दस दस बारह बारह घंटे केवल लाइव क्लास में पढ़ाना, तो भाई ने हिंदी मीडियम का भी चैनल लॉन्च कर दिया अपने प्यारे हिंदी वाले बच्चों के लिए, जिन्हें कोटा का फ्लेवर मिलना चाहिए, जिन्हें कोटा का पूरा का पूरा एक जो पैटर्न होता है physics का वो मिलना चाहिए, क्योंकि ये लोग भी डिजर्व करते हैं यार। इन लोगों को कोई नहीं देखता, इन लोगों को सब ऐसा ही कंटेंट चिपका देते हैं क्योंकि इनका कोई कॉम्पिटिटर ही नहीं है। हम आ रहे हैं ना मार्केट में, टेंशन मत लो, और सारा कोर्स फ्री है यार, है ना। तो विश्वास करके ही एक साथ दोनों लोग, हम दोनों, ठीक है, जंग जीतेंगे। ओके, रड़ में खेलेंगे। अच्छा, फाइव month चाहिए, पांच month में बीस वीक होते हैं। क्लास इलेवेंथ NEET JEE, जो क्लास इलेवेंथ में स्टूडेंट हैं, जिनका टारगेट दो हज़ार छब्बीस होगा, वो भी तैयारी करेंगे हमारे साथ। वो कैसे पढ़ेंगे? वीक में दो शॉर्ट पढ़ा करेंगे केवल। लेकिन जिन बच्चों का टारगेट दो हज़ार पच्चीस है, जो दो हज़ार पच्चीस में एग्जाम देने वाले हैं, यानी कि या तो वो क्लास ट्वेल्थ में होंगे या ड्रॉपर होंगे, ठीक है, ड्रॉपर किसके? NEET के या jee के, तो वो हफ्ते में हमारे साथ तीन शॉर्ट पढ़ेंगे, क्योंकि इन्हें थोड़ी ज्यादा मेहनत करनी पड़ेगी। कितने शॉर्ट? तीन शॉर्ट, लगभग तीन का नौ, लगभग आठ से नौ घंटे उन्हें हफ्ते में physics पढ़नी होगी मेरे साथ। उसके बाद वो फिर किसी भी मॉड्यूल को सॉल्व करें, किसी भी कोचिंग के मटेरियल को सॉल्व करें अपने लेवल का, सारा कर पाओगे आप, आपकी जेब में घुसेड़ देंगे physics, टेंशन लेने वाली बात नहीं है। ओके, इधर देखो, इलेक्ट्रिक चार्ज और इसकी इलेक्ट्रिक पोटेंशियल की बात करें तो ये एक पूरा यूनिट है इलेक्ट्रोस्टैटिक, इलेक्ट्रोस्टैटिक। और जो इलेक्ट्रोस्टैटिक है इसको हम पूरा नौ घंटे में खत्म करने का प्रयास करेंगे। नौ से दस घंटे लग जाएंगे इसमें, क्योंकि ये थोड़ा सा अच्छा चैप्टर है। अब आप कहोगे सर इतने कम टाइम में कैसे खत्म कराओगे? यार यही तो इंपॉर्टेंट बात है कि मैं आपका टाइम सेव करूंगा, मैं वो इंपॉर्टेंट बातें सारी बताऊंगा, सारे कंक्लूजन लिखाऊंगा, सारे क्वेश्चंस कराने की कोशिश करूंगा, लेकिन करेंगे हम एकदम जबरदस्त तरीके से, चाहे नौ लगे या दस लगे या ग्यारह लगे, पर करेंगे हम जबरदस्त तरीके से। एक दो चैप्टर में टाइम थोड़ा एक दो घंटे का ऊपर नीचे हो जाता है, जैसे कि इस इलेक्ट्रोस्टैटिक में, तो नौ प्लस दो कर लो। ओके, अच्छा, करंट इलेक्ट्रिसिटी में छह घंटे में समाप्त। ओके, मैग्नेटिक इफेक्ट वाला जो चैप्टर है या पूरा यूनिट है जो, उसको नौ घंटे लेंगे हम खत्म करने में। इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव को एक शॉट में निपटाएंगे। ऑप्टिक्स में भी दो चैप्टर हैं, रे ऑप्टिक्स और वेव ऑप्टिक्स। रे ऑप्टिक्स को आठ घंटे में निपटाएंगे दो शॉट में, वेव ऑप्टिक्स को छह घंटे में निपटाएंगे दो शॉट में। अच्छे चैप्टर्स हैं, बड़े चैप्टर्स हैं और सरल भी हैं। ओके सर, ऑल्टरनेट करंट को भी हम दो शॉट में निपटाएंगे जो कि छह घंटे में हो जाएगा। ऑल्टरनेट करंट बहुत प्यारा चैप्टर है क्योंकि आप आसपास इसे विजुअलाइज कर पाओगे और मैं इसमें बहुत सारे एक्सपेरिमेंट आपको दिखाने वाला हूं। ओके ठीक है, ड्यूअल नेचर ऑफ रेडिएशन, यहां से मॉडर्न physics चालू हो गई, मॉडर्न, यहां से ये मॉडर्न physics चालू हो गई, ठीक है। अच्छा, ड्यूअल नेचर ऑफ रेडिएशन को एक शॉर्ट में निपटाएंगे जो कि तीन घंटे में हो जाएगा। एटम एंड न्यूक्लियाई को दो शॉर्ट में निपटाएंगे जो कि लगभग पांच से छह घंटे में हो जाता है। ओके, इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस या सेमीकंडक्टर को भी दो शॉर्ट में निपटाएंगे जो कि छह घंटे में हो जाएगा। ये ऑनलाइन क्लास में ही हो पाएगा, ऐसे हम लोग मैनेज करेंगे तो। ऑफलाइन क्लासेस में तो इसको अठारह घंटे लग जाते हैं। क्यों? क्योंकि मैं ऑफलाइन क्लासेस में बिल्कुल प्लेन पेपर लेके जाता हूं, प्लेन बोर्ड लेके जाता हूं, कुछ नहीं लेके जाता, चौक पकड़ के हाथ में जाता हूं। अब यहां पे क्या सुविधा होती है हमारे पास, पीपीटीज में क्वेश्चंस तो लगे रहेंगे लेकिन सॉल्यूशन हम लोग यहीं एक साथ बैठ के करेंगे, तो क्वेश्चन लिखने का टाइम बच जाता है, है ना, और भी काफी सारा टाइम बच जाता है जो कि आपको मेरे साथ पढ़ते पढ़ते पता चलेगा। ठीक है, आगे चलते हैं। तो ये अब जो क्लास ट्वेल्थ का टाइम है, इसमें टोटल शॉर्ट जो लगेंगे अपने वो सत्रह घंटे के लगेंगे और टोटल टाइम जो लगेगा लगभग सत्तर घंटे लगेंगे। क्लास इलेवेंथ में लगभग छिहत्तर घंटे, सत्तर प्लस सत्तर एक सौ चालीस है ना, छिहत्तर भी है, मतलब ये छह भी है साथ में, तो लगभग ये मान के चलते हैं कि एक सौ पचास घंटे में निपट जाएगा। वैसे तो ये वन फोर्टी सिक्स आवर्स बैठ रहे हैं, लेकिन दो चार घंटे ऊपर नीचे हो जाएंगे तो भी एक सौ पचास घंटे में ये कोर्स पूरा निपट जाएगा, जिसमें हम up to JEE mains cover करने वाले हैं, NEET के भी क्वेश्चंस करेंगे, क्योंकि अभी क्या है लेवल NEET और jee का लगभग सेम है। NEET का थोड़ा लो है, लेकिन NEET के भी बच्चे जो है jee मेंस तक के क्वेश्चंस लगाते हैं, क्योंकि उनकी अच्छी प्रैक्टिस हो जाए, बढ़िया तरह दाल गला दें वो अपने NEET एग्जाम में, इसीलिए। ठीक है। अच्छा, अब देखो जो वैलेंटाइन डे तक का है अपना जो रूटीन पूरा फॉलो करना है, है ना, क्योंकि वैलेंटाइन डे तक हम कोशिश करेंगे ये पूरा खत्म होएगा <laughs> और वैलेंटाइन डे पे हम पे है क्या करने के लिए physics के अलावा, <laughs> मेरे पे तो कोई ऑप्शन नहीं है और तुम पे भी नहीं रहने दूंगा सालों। ठीक है, इधर ध्यान से देखो। तो उसके बाद हम छह या सात दिन का रिलैक्स करेंगे, रिलैक्स के दिन होंगे, आप थोड़ा थोड़ा रिवीजन करना है इन चैप्टर्स का। फिर उसके बाद हम चालू करने वाले हैं क्वेश्चन सीरीज, NEET की अलग, jee मेंस की अलग और jee एडवांस की अलग, अलग अलग क्वेश्चन सीरीज चालू करेंगे। यार physics एक ही सब्जेक्ट है, उसको है ना डिफरेंट डिफरेंट कंपटीशन में बांट दिया है बस, है ना। तो उसी कंपटीशन के लेवल को भी अच्छी तरीके से तैयार करेंगे, जब सो जब तो हम रणभूमि में बढ़िया तरीके से युद्ध कर पाएंगे। जिस दिन हम पेपर देने जाएंगे जब तो हम कॉन्फिडेंस के साथ जा पाएंगे, जब हम मेहनत करेंगे। तो ये काम हम बिल्कुल दृढ़ निश्चय के साथ करेंगे, अपनी ईमानदारी के साथ करेंगे। तो पांच सितंबर को मैं आपसे मिलूंगा अपने पहले चैप्टर के साथ, अपने यूट्यूब की physics की पहली शुरुआत के साथ। ठीक है, क्योंकि मैं अभी तक रैंडम वीडियो डाल देता हूं, अब मैं पूरा सिलेबस कवर करना चाहता हूं यूट्यूब पर। ठीक है, मिलते हैं, जब तक के लिए बाय बाय, टाटा।